नमस्कार, आज हम पढ़ने जा रहे हैं द्विघात सूत्र यानी कि QUADRATIC FORMULA। बच्चों, यदि हमारे पास एक समीकरण हो a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो, यदि ऐसी कोई समीकरण हो जैसे पाँच एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस चार बराबर ज़ीरो, तीन एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक बराबर ज़ीरो, ऐसी कोई भी द्विघात समीकरण हो जिसमें x की सबसे बड़ी घात दो हो और इस प्रकार से हमारे पास a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो जैसी कोई समीकरण हो, तो इस समीकरण में यदि b square minus four a c zero से छोटा हो, यानी कि b square minus four a c हम पहले निकालेंगे, यदि यह ज़ीरो से छोटा होगा तो इस समीकरण के वास्तविक मूल नहीं हो सकते। यह इसकी पहली कंडीशन है कि यदि b square minus four a c zero से छोटा होगा, यानी b square minus four a c minus में होगा, जैसे माइनस चार, माइनस आठ, माइनस बारह, ऐसी कोई रकम आएगी b square minus four a c को हल करके, तो इस समीकरण के वास्तविक मूल नहीं होंगे। दूसरी कंडीशन है, यदि b square minus four a c zero से या तो बड़ा हो या ज़ीरो के बराबर हो, ये देखिए ये बड़े का निशान है और ये बराबर का निशान है, तो b square minus four a c, यहाँ से हम b का स्क्वायर माइनस फोर गुना ए गुना सी हम निकाल सकते हैं। यदि b square minus four a c zero से बड़ा होगा या ज़ीरो के बराबर होगा तो इस समीकरण के मूल हो सकते हैं, तो इस समीकरण के वास्तविक मूल हो सकते हैं, तो इस समीकरण के वास्तविक मूल होंगे और वह किसके बराबर होंगे, x बराबर मूल यानी x की वैल्यू x बराबर होगा माइनस बी। इस फार्मूले को याद रखना, इसी को द्विघात सूत्र कहा जाता है। X बराबर minus b plus minus under root, इस पूरे रूट के नीचे है b square minus four a c बटा टू ए। अब देखो, हमने कहा था b square minus four a c यदि जीरो से छोटा हो, यदि b square minus four a c यानी यह जो रूट के नीचे रकम है यह जीरो से छोटी होती तो रूट के नीचे माइनस आता। अब रूट के नीचे माइनस आ जाए तो वह वास्तविक संख्या नहीं होती, इसीलिए हमने कहा कि इसका वास्तविक मूल नहीं होगा। यदि यह b square minus four a c zero है या जीरो से बड़ा है तो इस समीकरण के यानी x के वास्तविक मूल ज्ञात होंगे। अब आपको मैं द्विघात सूत्र एक बार दोबारा समझा रहा हूं। द्विघात सूत्र क्या है?
यदि हमारे पास एक समीकरण है a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो तो द्विघात सूत्र ये है। X बराबर, आप मेरे साथ साथ बोल सकते हैं, minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए। यहाँ देखिए बच्चों, हमने यहाँ पे लिखा है प्लस माइनस। प्लस माइनस का मतलब है एक बार प्लस, देखिए यहाँ प्लस का निशान लिया, और एक बार माइनस। इस प्लस माइनस का यही मतलब है, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। प्लस माइनस का सिर्फ यही मतलब है कि एक बार हम प्लस वाली रकम लेंगे, यानी दोनों के बीच में प्लस लेंगे, दूसरी बार दोनों के बीच में माइनस लेंगे। इसको हल करेंगे तो x की एक वैल्यू आ जाएगी, इसको हल करेंगे तो x की दूसरी वैल्यू आ जाएगी। क्योंकि यह द्विघात समीकरण है तो x के दो मूल हमें मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, आशा करता हूं ये द्विघात सूत्र आपको अच्छे से समझ आया होगा। आपकी रिवीजन के लिए मैं एक बार द्विघात सूत्र पुनः बोल रहा हूं। यदि हमें एक समीकरण दी हो a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो, तो हमारा द्विघात सूत्र होगा minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए। इसी में एक बार प्लस और एक बार हम माइनस लेंगे, इन्हें आगे हल करेंगे किसी भी प्रश्न में तो हमें x के दो मूल प्राप्त हो जाएंगे। ठीक है बच्चों, आप इसको x बराबर और यहाँ भी x बराबर लिख सकते हैं। तो ये है द्विघात सूत्र। आशा करता हूँ आपको ये बहुत अच्छे से समझ आया होगा। यदि समझ आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।